नमस्कार दोस्तों, अभी कतर में चल रहे फुटवाल वर्ल्ड कप को लेकर पूरे विश्व में उत्तेजना और उत्सुकता का महाल बना हुआ है। लाखों की संख्या में लोग अपने देश के खिलाडियों को देखने और उन्हें सपोर्ट करने के लिए कतर जा रहे हैं। दूसरे दूसरे खेल खेले जाते थे जिसमें पैरों और हाथों का इस्तमाल कर बॉल को निशाने में डाला जाता था। इसके प्रमान चीन, ग्रीक और रोमन सभ्यता में मिलते हैं। लेकिन मोडर्न फुटवाल की बात करें तो इसका जन ब्रिटेन में हुआ। 19-वी सदी में ब्रिटेन में फुटवाल के नियम बनाए गए जिनें आज भी हम फॉलो करते हैं। पहला अंतराष्ट्रिय मैच इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच 1872 में खेला गया। जल्द ही फुटवाल बाकी के यूरोपिये देशों में फैला और उनहीं यूरोपिये देशों के द्वारा दक्षिन अमेर्की देशों में फैला। क्योंकि उस समय ये देश इंग्लैंड, पुर्टगाल, फ्रांस और स्पेन जैसे यूरोपिये देशों के गुलाम थे। फिर आगे चलकर 1904 में फीफा नामक एक संगठन तयार होता है जिसमें फुटवाल से समंधित नियम बनाये जाते हैं और उसके प्रोटसाहन के लक्ष पर काम शुरू होता है। 1908 में पहली बार फुटवाल ओलंपिक में खेला जाता है फिर फुटवाल के पढ़ते प्रसिद्धी को देखते हुए फिफा अपना ही एक फुटवाल वर्ल्ड कप आयोजित करने का फैसला लेता है। पहला वर्ल कप उरेगवे में 1930 में आयोजित हुआ जिसे उरेगवे नहीं जीता। 1934 और 1938 का वर्ल कप इटली ने जीता। फिर दूसरा विश्विद्ध शुरू हो जाने के कारण 12 साल तक कोई वर्ल कप आयोजित नहीं हो पाया। 1950 में फिर वर्ल्ड कप ने वापसी की जिसमें जर्मनी और जापान को खेलने से रोक दिया गया क्योंकि उन्हें दूसरे विश्व युद्ध का दोशी माना जाता था फिर तब से हर चार साल बाद वर्ल्ड कप आयोजित होते आ रहा है 1954 में पहली बार फुटवॉल का प्रसारण टीवी पे किया गया जिस कारण फुटवॉल पूरे विश्व में प्रसिद्ध हो गया इसी दौर में पेले और मारा डोना जैसे महान खिलाडी का फुटवॉल में आगमन हुआ आज फुटबॉल पूरे विश्व का सबसे प्रसिद्ध गेम है 200 से भी अधिक देशों में खेले जाने वाले इस गेम के 3 अरब से भी अधिक फैन हैं अभी तक 21 वर्ल्ल कप का आयोजन हो चुका है जिसमें 5 बार जीत दर्जकर प्राजील सबसे टॉप पर है ऐसे ही रोचक जानकारियों के लिए देखते रही है हमारा चैनल ग्यान जीरो गन्यवाद